Good morning students, welcome to online classes. आज हम मैथ की एक्सरसाइज 4C करेंगे। देखिए, find and match the correct shadow. ये देखिए यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं, इनको क्या है, इनके शेडो के साथ मैच करना है। देखिए ये गर्ल है, इसके शेडो कौन सी है, ये वाली, इसको इसके साथ मैच करेंगे। ये एक बॉय है, इसने हाथ में तलवार ली हुई है, इसके शेडो कौन सी है, ये इसके साथ करेंगे। फिर इसके बाद में इसने गिटार लिया हुआ है, ये रही इसकी शेडो। इसके बाद में इस लड़की ने भी कुछ लिया हुआ है एरो जैसा ही, ये इसकी शेडो है, इसके साथ मैच कर देंगे। इसके बाद में ये गर्ल है, इसकी शेडो ये फर्स्ट वाली है। देखिए इसके ऊपर क्राउन लगा हुआ है, लेकिन इसके ऊपर क्राउन नहीं है, तो गलती से भी ये देखिए इसके ऊपर क्राउन है, इसको इसके साथ मैच करेंगे। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज देखिए। नेक्स्ट एक्सरसाइज है draw the next two shapes to continue the pattern. इन ये जो पैटर्न दिया हुआ है इसको कंटिन्यू करना है। देखिए पहले इस ये, ये एक स्क्वायर दिया हुआ है, इसके अंदर फोर पार्ट्स हैं। पहले फर्स्ट का सेकंड पार्ट, फिर ये फोर्थ पार्ट, इसमें थर्ड पार्ट, फिर ये देखिए फर्स्ट पार्ट और इसमें सेकंड पार्ट, इसमें थर्ड और इसमें ये वाला पार्ट जो है हम ड्रॉ करेंगे। ठीक है, ये देखिए पहले इसमें ये है, फिर इसमें ये है, फिर इसमें ये वाला है, इसके पहले वाला, फिर इसके पहले वाला, फिर इसके बाद में ये वाला और ये, ये वाला। तो अब कौन सा आएगा, ये नीचे वाला। ठीक है, और फिर उसके बाद में ये ऊपर वाला। अब ये देखिए ट्रायंगल दिए हुए हैं, पहले सीधा दिया हुआ है, इसमें कौन सा कलर है, स्काई, फिर उल्टा है, फिर पर्पल है, फिर स्काई, फिर पर्पल, फिर स्काई, फिर पर्पल, और फिर हमने यहाँ पे क्या है, एक ड्रॉ करना है, इसमें क्या है, स्काई कलर करना है, आप इसको ब्लू भी बोल सकते हो, स्काई ब्लू, और इसमें उल्टा बना के पर्पल। फिर ये वाली शेप पहले छोटी, फिर बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर छोटी, फिर बड़ी, और फिर उससे बड़ी ड्रॉ करेंगे, और फिर उसके बाद में हम सबसे छोटी जो है ड्रॉ करेंगे। फिर ये कौन दिए हुए हैं, पहले छोटा है, फिर बड़ा है जिसमें पर्पल पर्पल कलर है, फिर पिंक कलर का छोटा कौन है, फिर पर्पल कलर का बड़ा है, फिर पिंक कलर का छोटा और फिर पर्पल कलर का यहाँ पे बड़ा है।